दोस्तो स्वागत है मेरे चानल में on your round 15 में जैसे ही स्वागत करता हूं आपको बता देता हूं मेरे 61 सब्सक्राइबर कम्प्लीट हो चुके है और मैं बहुत बहुत थैंक्यू बूलना चाहता हूं दो दिन के अंदर 4 सब्सक्राइबर यही लगता है कि मुझे 10,000,000 सब्सक् दोस्तो सब्सक्राइबर यहां पर आपको बिल्ट इन अलेक्सा देखने मिलता है अलेक्सा एक गूगल गूगल एसिस्टेंट जैसे ही एक मतलाब अप है जहां पर आप अलेक्सा से बात कर सकते हो आमाजन से है अलेक्सा और यहां पर देखो प्राइस है 17,999 जो है 18,000 मेड इन इंडिया लिखा है मतलब यह नहीं कि पूरा मुबाइल मेड इन इंडिया है इसका जो PCV है रैम है स्टोरेज है एसेटर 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 एक बाहर से कंपनी से बाहर से देश से आता है और यह यहां पर आपको कोई एक्स्टा कवरिंग नहीं मिलता है और इसका और एक में फीचर है जहां पर मतलब इस मोबाइल पर आपको मिलता है मीडिया टेक के टॉप G90T प्रोसेजर जो कि एक बहुती पारफुल प्रोसेजर है तो चलो खोलते है और मैं सिली कटा हूँ मोबाइ पर आपको यहां पर एक स्वाइब करना पड़ता है तो यहां पर एक सीचेट टूल है और फ्री का कुछ ग्यान बोलो ओ यहां पर एक सॉक्ट केस है ब्लैक कलर का कभी कबर एक ट्रांसफरेंट केस भी दे देता है तो नहीं मुझे ट्रांसपरेंट केस से ज्यादा मुझे ब्लैक केस बहुत ही tentang लगता है और इहां पर दिया गया है और यहां पर एक हायलाइट भी दिया वहा यहां पर आप एक मेमोरी काड़ और एक मेमोरी काड़ और दो सीम काड़ अराम से लगा सकते हैं देखो इसका कलर देखो क्या साइन है चमक देखो सिप चमक इसका यहां पर लगा है quad camera यह है 64 MP, main camera यह है 8 MP, जो ultra wide है यह 5 MP for macro shot, no यह वाला 5 MP for macro shot and यह वाला 2 MP for depth sensing के लिए, और यहाँ पर एक glass fingerprint है और इस protection को आराम से हताते है, हाँ, तो आजाता है, मेरे पास Redmi Note 8 Pro, और इसका protection तो हटा दिया, अगम नंगा कर दिया, तो चलो आप दिखते हैं, और बॉक्स में और क्या क्या मिलता है, तो basically हमें एक 18W fast charger मिलता है, और इसको साइड रखते है, और यहाँ पर एक USB to USB-C cable आपको दिखने को मिलता है, और 18W fast charging, चलो अब इसको power turn, और इसको screen के जो size है, there we go, screen का size है, 6.53 inch, with full HD display, Redmi Note Pro, Xiaomi and Android, और मैं इस mobile को अब दो आपडिक्ट आएगा, उसे पर देना चाहिए, यह mobile है, चलो एक वो settings दिखा देता है, एक देखो, MIUI 11 और यहाँ पर storage देखो, storage 128 GB, और इसका जो RAM है, RAM आपको दिखा देता हूँ, RAM है, 6 GB, CPU है, Octa Pro, 2.5 GHz, इसका CPU मुझे बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि इसमें आपको 2 GHz का एक processor मिलता है, और इसका जो selfie है, 20 megapixel का, और इसका back camera है, 64 मैं बता चुका हूँ, और इसका जो screen है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा, मगर इसका जो camera है, वो night time में उतना अच्छा नहीं देता, और यहाँ पर थोड़ा सा pre-install apps आता है, मगर virus virus नहीं आता है, मतलब समझ रहो ना, TikTok का बात कर रहा हूँ, तो यही था इस mobile का असली research और इसमें आपको gaming का कोई issue देखने को नहीं मिलेगा, मतलब आपको इस price point में आपको एकदम smooth gaming performance मिलेगा, और यहाँ पर आपको एक extra चीज देखने को मिलेगा, आप simply search कर देना, Game Turbo Booster जबी on हो जाएगा, Game Turbo में जाना और यहाँ पर settings में जाना, settings के जाने के बाद additional settings लिख रहा होगा, यहाँ पर जाने के बाद, Suppose मेरे पास Ludo है, यहाँ पर देखो, इस features में आता है, आपको इस corner है यहाँ पर फुरा से sensitive उतना नहीं आता, यहाँ पर आप large और शक्ते हो, small, take down small, कितना भी और इसके touch response, मतलब refresh rate तरफ की तरफ जैसे मतलब मगर इसमें refresh rate नहीं आता, यही था इस mobile के बारे में, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना, शियर करना और सब्स्राइब करना, सब्सक्राइब बहुत इंपोर्टेन चीज़ है, और चलो इसके fingerprint को दिखाते हैं, तो इसके जो face unlock है मैं दिखाऊंगा, उसके पहले मैं इसका fingerprint test कर देता हूँ, इदा हो, बहुती fast है, बहुती fast, देखा, इसका face unlock देखते हैं, यह, देख सकते हो, मतलब zero time, मतलब क्या, मुझे कुछ बोन लेका, मतलब मोकाई नहीं मिल रहा है, और इसका जो आपको 18W fast charging मिलता है, और यहां पर आपको 45,000 mAh का एक battery मिलता है, जो कि बहुती बड़ा battery है, और mobile जब चार्ज करने में थोड़ा सा heat हो जाता है, वो सब mobile के हो तो बैटरी उतना capacity नहीं लेता, और जो नयना mobile में आता है, जो दो तरफ बैटरी होता है, यहां पर एक यहां पर एक, फास चर्जिंग के लिए, मगर इसमें single battery आता है, और यहां पर liquid cooling technology भी आता है, specially मुझे note 8 का series मुझे बहुती अच्छा लगा, क्यूंकि इसमें आप को मतलब क्या है, बता हूँ, note 8 जो था, उसमें आपको पीछे की side एक बहुती सांदर glass का एक covering देखने को मिलता है, और उसका screen भी बहुती बढ़िया है, मगर note 8 और note 8 pro का बात करें, तो उसमें मतलब 19-20 का फर्क है, मतलब इसमें सी processor snapdragon है उसमें, और इसमें media tech का processor है, camera 48 औ और यहां पर 64, selfie के बात करें, यहां पर 20 megapixel और वहां पर आता है आपको 16 megapixel यही था, बस और कुछ नहीं, प्लीज जाते जाते सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक मरना, शेर करना, और सब्सक्राइब मरना, और सब्सक्राइब मरना,